दोस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेनिंग्स वाफ नेम्स में आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि संजीवनी नाम का अर्थ क्या होता है संजीवनी नाम की लड़कियों का विक्तित व्यमून का रासी फल क्या होता है आज की इस वीडियो के माधियम से हम लोग जानने वाले हैं दोस्तों इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूँ आप लोग वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर रोज ऐसे नए नए वीडियो देखने का मौका मिल जाए चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करता ह संजीवनी नाम करते जानते हैं दोस्तों संजीवनी नाम का जो आर्थ होता है वो अमर्ता होता है यानि कि हम लोग अमर्ता को संजीवनी काते साथी साथ अगर बात कर ले संजीवनी नाम के लड़कियों के लगी नमबर के बारे में यानि के उनके सुब अंग के बारे में और दोस्तों बात कर लेते हैं अकर हम इनके लिंग के बारे में तो लिंग जो ये होती हैं ये लड़की होती है यहां दोस्तों यानि कि इनके हिंदु धर्म में लड़कियों का नाम होता है और बात कर लेते हैं साथी साथ रासी के बारे में इनका जो रासी होता है वो कुम्भ रासी होता है जियां दोस्तों और इसे के साथ हम लोग बात कर लेते हैं फिर धर्म के बारे में जियां दोस्तों इनका जो धर्म होता है वो हिंदु धर्म होता है यानि कि इनका जो नाम है वो हिंदु धर्म में इनका नाम है और रखा जात दोस्तों अगर साथी साथ अगर हम लोग बात कर लें सुभ रंग के बारे में दोस्तों इनका जो सुभ रंग होता है वो हलका नीला बैगनी वो लाल रंग होता है यह दोस्तों और साथी साथ अगर हम अगले बात की बात कर लें यानि के इनके सुभ रतन के बारे में इनका ज साथी सत दोस्तों और इसके रासी के पारे में डीटियल जाने तो इनका जो रासी का डीटियल है वो है कुम रासी के जातक बेहद गुसेले किस्म के होते हैं भगवान सनी देव और हनुमान जी को कुम रासी का अराध्य देव माना जाता है कूमबरासी आम तोर पर हाथो और पैरों की छमता को नियमित करती है कूमबरासी के लोग की उत्तेजना और परिसंचरन को यूरेनस ग्रहद्वारा नियंतरित किया जाता है अगर कूमबरासी के लोग अपने सरीड को परियापत आराम नहीं देते हैं तो जोतिसी मानते हैं कि उन्हें इलर्जी अस्तमा अंगू में सरीजन हिरदय की समस्या और गठिया जैसी बीमारी हो सकती है दोस्तों ये कुछ खास बाते थी जो कि मैंने इस नाम के रिलेटेड था और मैंने इस वीडियो के मादेम से मैंने बता दिया दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लागा नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बता है और वीडियो को लाइक करके जाए अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए ने वीडियो देखने का मौका मिले म मिलते हैं अगले नए वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद